नमस्ते छात्रों, आपका फिर से एक बार स्वागत है zenith academy online पर। हमने हमारे पिछले वीडियो में कारतूस पाठ किया था जो कि C B S E class ten की पाठ्य पुस्तक स्पर्श से लिया गया था, जहां मैंने आपको एकदम कंप्लीटली बहुत अच्छे से उसकी व्याख्या पढ़ाई थी, डिटेल्ड व्याख्या with all the word meanings. तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो अभी देख लीजिए। आज हम इसी पाठ के M C Qs यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस या बहुविकल्पीय प्रश्न करने वाले हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। इससे पहले कि हम M C Qs करें, मैं आपको बता दूं कि ये M C Qs मैंने इस बुक से लिए गए लिए हैं, जो कि है most likely C B S E question bank for C B S E class ten Hindi B. यहाँ chapter wise and category wise questions दे रखे हैं, कॉम्पिटेंसी फोकस्ड क्वेश्चंस इंक्लूडेड है, कंप्लीट गाइड है सेल्फ स्टडी के लिए, समरी दे रखी है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दे रखे हैं, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस दे रखे हैं, यहाँ तक कि प्रीवियस ईयर्स के बोर्ड क्वेश्चंस दे रखे हैं। सभी टाइप के क्वेश्चंस चैप्टर वाइज और कैटेगरी वाइज आपको दे रखे हैं for your twenty twenty five examinations. I have given you the link of this book in the description box. Now without wasting any time, let's start with M C Qs. First question, Colonel Kalinj का खेमा जंगल में क्यों लगा हुआ था? सादत अली को पकड़ने के लिए, आसिफुद्दौला को पकड़ने के लिए, वजीर अली को पकड़ने के लिए या युद्ध का अभ्यास करने के लिए? तो बच्चों कमेंट बॉक्स में आंसर लिखते जाइए। जैसे इसका आंसर है वजीर अली को पकड़ने के लिए, तो आप लिखेंगे वन सी, है ना, वो इजी होगा आपको लिखने के लिए। वजीर अली कहाँ भटक रहा है और क्यों? जंगलों में अपनी गद्दी वापस पाने के लिए, आजमगढ़ में युद्ध करने के लिए, अफगानिस्तान में सहायता मांगने के लिए या जंगलों में सादत अली को ढूंढने के लिए? तो इसका उत्तर है जंगलों में अपनी गद्दी वापस पाने के लिए। बच्चों कमेंट सेक्शन में आंसर फटाफट लिखते जाइए और अगर आपने मेरा वीडियो अच्छे से देखा होगा तो आपको सभी प्रश्न आ जाएंगे। वजीर अली के जन्म से सादत अली का कौन सा सपना टूट गया? बादशाह बनने का सपना, अंग्रेजों से मित्रता करने का सपना, ऐश करने का सपना या आसिफुद्दौला को मारने का सपना? बताइए जल्दी। जी हाँ, बादशाह बनने का सपना। अगला प्रश्न, अवध के तख्त से हटाने के बाद वजीर अली बनारस कैसे पहुंचा? अंग्रेजों से भागकर, जंगल के रास्ते, अंग्रेजों द्वारा भेजा गया या आजमगढ़ के रास्ते? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? यस, अंग्रेजों द्वारा भेजा गया, अंग्रेजों ने भेजा था उन्हें। कर्नल को जंगल की जिंदगी खतरनाक क्यों लगती है? जंगली जानवरों के भय के कारण, सुख सुविधा के अभाव के कारण, युद्ध के कारण या अंग्रेजी सिपाहियों के भय के कारण? जल्दी बताइए। जी हाँ, क, जंगली जानवरों के भय के कारण। वजीर अली हिंदुस्तान पर हमला करने के लिए अफगानिस्तान के बादशाह को क्यों बुलाना चाहता था? हिंदुस्तान पर कब्जा करने के लिए, सादत अली को मारने के लिए, जंगल पर कब्जा करने के लिए या अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगाने के लिए? तो इसका उत्तर है अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगाने के लिए।
अगला प्रश्न, पाठ में वजीर अली को भूत क्यों कहा गया है? पकड़ में ना आने के कारण, अदृश्य होने के कारण, वेश बदलने के कारण या डराने के कारण? तो इसका उत्तर क्या है? पकड़ में ना आने के कारण। वो पकड़ में ही नहीं आ रहा था बहुत सालों से। शमसुद्दौला कैसा आदमी था? अंग्रेजों का वफादार, बहुत खतरनाक, ऐश पसंद या धन का लालची? तो आपको जब याद हो, शमसुद्दौला का सिर्फ एक ही जगह वर्णन किया गया है, वो था बहुत खतरनाक, वो अंग्रेजों के खिलाफ था। अंग्रेजों ने वजीर अली को अवध के पद से हटाने के बदले में क्या दिया? तीन लाख रुपए सालाना वजीफा, तीन लाख रुपए मासिक वजीफा, वकील के कत्ल का आरोप या बनारस का नवाब बनने का अवसर? तो इसका उत्तर है जी हाँ, तीन लाख सालाना वजीफा। सालाना मतलब बच्चों ईयरली, और वजीफा मतलब कंपनसेशन या कोई अमाउंट या जैसे सैलरी भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ईयरली और मासिक का मतलब है मंथली, तो उनको ईयरली थ्री लाख रुपीस दिए थे ना, तो this is the correct answer. Wazir Ali company के वकील के पास क्यों गया था? अपने पैसे लेने के लिए, उसका कत्ल करने के लिए, अंग्रेजी सरकार की शिकायत करने के लिए या सआदत अली की शिकायत करने के लिए? तो इसका उत्तर क्या है? वजीर अली कंपनी के वकील के पास अंग्रेजी सरकार की शिकायत करने के लिए गया था। बनारस के बाद वजीर अली को अंग्रेजी सरकार ने क्या कहां तलब किया, कहां बुलाया था उनको? कलकत्ता, आजमगढ़, गोरखपुर या अफगानिस्तान? तो इसका उत्तर है कलकत्ता। वजीर अली ने कंपनी के वकील का कत्ल क्यों किया था? वजीर अली पर हमला करने के कारण, पैसे नहीं देने के कारण, अंग्रेजी सरकार के खिलाफ बातें करने के कारण या वजीर अली के साथ बुरा व्यवहार करने के कारण? तो इसका उत्तर है वजीर अली के साथ बुरा व्यवहार करने के कारण। वजीर अली ने कंपनी के वकील से किस बात की शिकायत की थी? तख्त के छीन लिए जाने की शिकायत, सालाना वजीफा ना दिए जाने की शिकायत, कलकत्ता तलब किए जाने की शिकायत या उपयुक्त सभी शिकायतें? तो इसका उत्तर है कलकत्ता तलब किए जाने की शिकायत। वकील का कत्ल करने के बाद वजीर अली कहां भाग गया था? ठीक है, आजमगढ़, कलकत्ता, बनारस या अफगानिस्तान? तो इसका उत्तर है आजमगढ़। आजमगढ़ से उसे सुरक्षित किसने निकाला? टीपू सुल्तान ने, शमसुद्दौला ने, आजमगढ़ के हुक्मरान ने या सआदत अली ने? तो इसका उत्तर है आजमगढ़ के हुक्मरान ने। लेफ्टिनेंट ने सवार के बारे में क्या सोचा था? ये फर्स्ट लाइन शायद इनकम्प्लीट रह गई है, प्रिंटिंग मिस्टेक है। लेफ्टिनेंट ने सवार के बारे में क्या सोचा था? वजीर अली का कोई आदमी है, अंग्रेजी सिपाही है या सआदत अली का आदमी है? तो आपको याद हो तो लेफ्टिनेंट ने सोचा था कि वो वजीर अली का कोई आदमी है और उसकी जानकारी देने के लिए आया है और उसे पकड़वाने के लिए आया है, राइट। सत्रह, वजीर अली को गिरफ्तार करना सिपाहियों के लिए क्यों मुश्किल हो रहा था? क्योंकि वह बहुत बहादुर था, या वो बहुत चालाक था, सिपाही उसकी मदद करते थे, या वह वेश बदल कर रहता था। तो इसका उत्तर है वह बहुत बहादुर था, जाबाज सिपाही था। करेक्ट ना। सवार कर्नल से क्या चाहता था? वजीर अली की गिरफ्तारी, कुछ पैसे, कुछ कारतूस या कुछ सैनिक? तो इसका उत्तर है कुछ कारतूस। सवार ने कर्नल को कारतूस मांगने का क्या कारण बताया? वजीर अली की गिरफ्तारी, आत्मरक्षा, अंग्रेजी सैनिकों की रक्षा या युद्ध का अभ्यास? तो सवार ने क्या कारण बताया था? वजीर अली की गिरफ्तारी का कारण बता के उससे ले लिया था। कर्नल ने सवार को क्या दिया? स्मृति चिन्ह, धन, कुछ सैनिक या दस कारतूस? सभी को इसका उत्तर पता है, दस कारतूस। सादत अली को तख्त पर बिठाने में अंग्रेजी सरकार का क्या मकसद था? वह वजीर अली से बदला लेना चाहते थे, या वजीर अली के पिता से बदला लेना, अवध की सत्ता अपने कब्जे में करना या वजीर अली की हत्या करना? तो इसका उत्तर है अवध की सत्ता को वो अपने कब्जे में करना चाहते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि वजीर अली जो है वो सच्चा देशभक्त है और अंग्रेजों को यहाँ से निकालना चाहता था। कर्नल ने सवार पर नजर रखने के लिए क्यों कहा? वह सवार पर विश्वास ना होने के कारण, सवार पर विश्वास होने के कारण, भयभीत होने के कारण या सुरक्षित ना महसूस करने के कारण? इसका उत्तर है सवार पर विश्वास ना होने के कारण। सवार कौन था? अंग्रेजी सिपाही, सआदत अली, बंगाल का नवाब या वजीर अली? तो सवार खुद वजीर अली ही था। वजीर अली ने कर्नल की जान क्यों बख्श दी? कर्नल के जाबाज होने के कारण, वजीर अली के जाबाज होने के कारण, कर्नल द्वारा दस कारतूस दिए जाने के कारण या कारतूस ना होने के कारण? इसका उत्तर है कर्नल द्वारा दस कारतूस दिए जाने के कारण। सवार के जाने के बाद कर्नल आश्चर्यचकित क्यों रह गया? सवार की हिम्मत देखकर, अपनी मौत देखकर, भयभीत होकर या बीमार रहने के कारण? इसका उत्तर है सवार की हिम्मत देखकर वह हक्का बक्का रह गया था। कारतूस कहानी के रचनाकार का नाम बताइए। तो इनके रचनाकार है हबीब तनवीर। हबीब तनवीर का जन्म कब हुआ था? उन्नीस सौ तेईस में, उन्नीस सौ छब्बीस में, उन्नीस सौ सत्ताईस में या इनमें से कोई भी नहीं? जी हाँ, इसका उत्तर है उन्नीस सौ तेईस में। हबीब तनवीर का जन्म कहाँ पर हुआ था? छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ रायपुर में, नागपुर में या इनमें से कोई नहीं? तो इसका उत्तर है छत्तीसगढ़ रायपुर में।
इन्होंने स्नातक की उपाधि कहाँ से प्राप्त की थी? इसलिए मैं कहती हूँ बच्चों कि लेखक परिचय पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, नागपुर से। स्नातक का अर्थ तो आपको पता ही होगा, ग्रेजुएशन। हबीब तनवीर किस रूप में प्रसिद्ध थे? नाटककार एवं कवि, पत्रकार, निर्देशक एवं अभिनेता या उपयुक्त सभी? जी हाँ, उपयुक्त सभी, क्योंकि हबीब तनवीर एक नाटककार भी थे, एक कवि भी थे, एक पत्रकार भी थे, निर्देशक एवं अभिनेता भी थे। हबीब तनवीर की भाषा कौन सी है? hindi, उर्दू, उर्दू फारसी मिश्रित hindi या मिश्रित hindi? तो इसका उत्तर है उर्दू फारसी मिश्रित hindi, यानी ऐसी hindi जिसमें उर्दू और फारसी के शब्द भी इस्तेमाल किए जाते हो। कारतूस में तनवीर ने किसके चित्र को सजीव किया है? हिंदुस्तान के, सत्रह सौ निन्यानवे के हिंदुस्तान के वातावरण के, कवि हृदय को या वातावरण को? तो इसका उत्तर है सत्रह सौ निन्यानवे के हिंदुस्तान के वातावरण को। तो अगर आपने पाठ परिचय पढ़ा हो तो उसमें यह एकदम क्लियरली दे रखा है। पाठ के अनुसार किसके अफसाने सुनकर रॉबिन हुड के किए हुए कारनामे याद आते हैं? गुलाम अली के, सादत अली के, वजीर अली के या अली के? तो किसके अफसाने सुनकर रॉबिन हुड के कारनामे याद आते हैं? वजीर अली के। वजीर अली के दिल में किसके लिए नफरत थी? ऑब्वियसली अंग्रेजों के लिए, ऑप्शंस पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। पांच महीने किसकी हुकूमत रही? सादत अली की, गुलाम अली की, वजीर अली की या किसी की नहीं? अगर आपने अच्छे से वीडियो देखा हो तो उसमें लिखा था, उसमें अच्छे से मैंने बोला था कि पांच महीने तक वजीर अली ने हुकूमत की और पांच महीने में ही अंग्रेजों के तोते उड़ा दिए थे। तो बच्चों MCQs के अलावा इस बुक में और भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, जैसे पैराग्राफ या गद्यांश पर आधारित बहुविकल्पीय प्रश्न दे रखे हैं बहुत सारे। यहाँ पे पाठ से संबंधित प्रश्नोत्तर, भाषा अध्ययन डिटेल में दे रखा है, परियोजना कार्य दे रखा है और परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर भी दे रखे हैं। और जहां जहां बोर्ड में आए हुए क्वेश्चन है वो भी अच्छे से मार्क करके दे रखे हैं। तो highly recommended book from my side. अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल zenith academy online को सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए आंसर्स भी और ये भी कि आपको अभी किस तरीके के और वीडियोस की आवश्यकता है, आप क्या चाहते हैं कि हम और क्या बनाएं इस चैनल पर। और keep the learning always on on Zenith Academy online. Bye bye my dear students.